ग्रामीण जीवन। आज का हमारा ये टॉपिक ये बताता है कि भारत की आत्मा गांव में रहती है। किस प्रकार से भारत के गांवों का चित्रण किया जा रहा है, इस टॉपिक पर ये आज हम बात कर रहे हैं। शुरू करते हैं भारत की आत्मा गांव। भारत की अधिकांश जनता गांव में रहती है, जिससे कि आप हमेशा सभी को पता रहता है। भारत की सच्ची तस्वीर गांव में ही देखी जा सकती है, क्योंकि भारत की लगभग 70% जनता गांव में रहती है। हमारे कवियों ने गांव के अत्यंत लुभावने चित्र खींचे हैं। किसी ने उन्हें भारत की आत्मा कहा तो किसी ने देश का हृदय स्पंदन। गांव का मनोरम वातावरण होता है। भारत के गांव प्रकृति के झूले हैं। यहाँ पर हरे भरे खेत, झूमती सरसों, बरसता सावन, खुली हवा, सुगंधित हवा के झोंके, निर्दोष वातावरण, प्रदूषण से मुक्त रहन सहन, शांत मनोरम ऋतु चक्र, कूकती कोयल, नाचते मोर, धन्य धन्य से भरे खेत खलिहान। यह है गांव का मनोरम सत्य। इन बातों को देखकर प्रत्येक व्यक्ति का मन गांव में बसने को करता है। ऐसा प्रतीत होता है मानो चारों ओर शांति खुशहाली का साम्राज्य हो। सामाजिक जीवन की बात कर रहे हैं। गांव का सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन भी अत्यंत मनोहारी है। यहाँ के निवासी स्वभाव से सरल हृदय, भोले और मधुर होते हैं। यही कारण है कि वे प्रकृति की हर लय पर नाचते, गाते और गुनगुनाते हैं। होली, दीपावली, तीज आदि त्योहारों पर ग्रामवासियों की मस्ती देखने के योग्य होती है। सावन की मस्ती में जब कन्याएं झूला झूलती हुई नाच और गा पड़ती हैं तो स्वर्ग धरती पर आ जाता है। ग्रामवासी भाईचारे के अटूट बंधन में बंधे होते हैं, इसलिए वे एक दूसरे के सुख और दुखों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। यहाँ की सामाजिक परंपराएं भी बहुत रंगीली हैं। विवाह की रस्में, गीत और रस्में, सावन, सावन के झूले, विदा के क्षण ग्रामवासियों की भावुकता को प्रकट करते हैं। एक अन्य विशेषता जो है गांव की, वह है परिश्रमी जीवन। ग्रामीण जीवन परिश्रम का प्रतीक है। यहाँ निकम्मे निठल्ले व्यक्ति का क्या काम।
क्योंकि धरती से फसल उपजानी है। निठल्ला व्यक्ति यहाँ फसल कैसे उपजाएगा? यहाँ के परिश्रमी किसान सारे देश के लिए अन्न उपजाते हैं और मजदूर लोग बड़े बड़े भवन, बांध, सड़क, वस्त्र उद्योग आदि को चलाने में अपनी सारी ताकत लगा देते हैं। सच ही कहा है कवि गोपाल सिंह नेपाली ने, मेरा देश बड़ा गर्वीला, रीति रस्म ऋतु रंग रंगीली, नीले नभ में बादल काले, हरियाली में सरसों पीली, शहरों को गोदी में लेकर चले गांव की डगर नुकीली। ये हमारे देश के अच्छे पहलुओं की बात हुई, लेकिन दूसरे पहलू पर भी हमें गौर करना होगा। हमारे देश का ग्रामीण जनजीवन जो है प्रगति में पीछे है। प्रगति में हमारा देश सुंदर होते हुए भी पिछड़ा हुआ है। गांव यद्यपि भारत के बहुत सुंदर हैं, लेकिन अगर विकास की बात करें तो वो पिछड़े हुए हैं। अगर सड़कों की बात करें तो यहाँ की सड़कें बदहाल, टूटी फूटी हैं। स्वच्छ जल मिलना यहाँ बहुत ही मुश्किल काम माना जाता है। वैज्ञानिक सुख साधन ना के बराबर हैं। संचार व्यवस्था भी से व्यवस्थित नहीं है। संचार व्यवस्था जो है उसमें हमारे न्यूज़पेपर, टीवी और इंटरनेट के माध्यम उपलब्ध होना, यह स्थिति खासकर ग्रामीण पहाड़ी इलाकों में बहुत बुरी पाई जाती है, क्योंकि वहाँ पर आवागमन के साधन बहुत ही कम हैं या तो विकसित अवस्था में नहीं है। हमारे बाजार गांव के जो हैं वो विकसित नहीं हैं। प्रगतिशील शिक्षालय और चिकित्सालय भी नहीं है। गाँवों के सरकारी स्कूलों की हालात तो बहुत ही दयनीय है। यही कारण है कि अपनी सारी सुंदरता के होते हुए भी हमारे गांव उपेक्षित हैं। जो भी ग्रामीण पढ़ लिख जाता है वह शहरों की चकाचौंध में खो जाता है और वह शहरों की ओर चला जाता है। गांव के ओर लौटना उसका मुश्किल होता है। गांव को शहरों जैसा सुंदर बनाने की चिंता किसी को भी नहीं है। दूर दराज के गांवों में तो अशिक्षा, गरीबी, मूर्खता, कुपोषण, अभाव आदि सभी दुर्गुण अपना स्थान बना करके रखते हैं।
इसी प्रकार की गाँवों का वर्णन पंत जी ने भी अपनी एक कविता में लिखा है, जो इस प्रकार से है। यहाँ खर्व नर बानर रहते युग युग से अभिशापित, अन्न वस्त्र पीड़ित असभ्य निर्बुद्धि पंख में पालित। ये भारत मानव लोक नहीं रे, यह है नृक अपरिचित। यह भारत का ग्राम सभ्यता संस्कृति से निर्वासित। इन सब के अलावा यदि हम वर्तमान राजनीतिक चेतना की बात गांवों के बारे में करें तो हमारा सौभाग्य कहा जाएगा देश का कि अभी हमारे देश के गांवों में राजनीतिक चेतना आ चुकी है। अब गांवों के लोग अपने अधिकारों के लिए आवाज़ उठाने लगे हैं। अपनी ज़मीन को छीनने से बचाने, फसलों के उचित दाम पाने के लिए वो संघर्ष करने लगे हैं। इस कारण गांव के हालात अभी पहले से बहुत अच्छे हुए हैं, परंतु अभी और भी बहुत कुछ किया जाना शेष है। हमारे देश का सौभाग्य है कि अब संचार व्यवस्था और आधारभूत ढांचे का विकास होने लगा है। इससे गांव सड़क, बिजली, दूरभाष आदि से जुड़ने लगे हैं। सरकारें ग्रामीण विकास के प्रति सचेत होने लगी हैं। इस दिशा में एक दिन भारत।